Yaskawa की VFD का एक एरर कोड है C P F one six, C P F सोलह, clock fault, standard clock fault error. तो एक्चुअल में इसमें होता क्या है, जो वी एफ डी है उसके जो हार्डवेयर सिस्टम है उसमें एक स्टैंडर्ड क्लॉक होती है, मतलब एक्चुअल में ये एक सॉफ्टवेयर होता है जो क्लॉक होती है। तो बट अगर हार्डवेयर डैमेज हो जाता है हमारा, इन that case ये एरर आता है। तो कई बार क्या है, VFD को फैक्ट्री रीसेट करके हम जैसे रन करते हैं तो क्लॉक काम करने लगती है। अदरवाइज मैक्सिमम चांसेस ये होते हैं कि VFD को रिपेयर कराना पड़ता है या फिर रिप्लेस कराना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए ठीक है, I think अभी आपको समझ आ गया। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।
अगर आपको किसी भी टाइप के पैनल की रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे मेल कर सकते हैं aldomindia at the rate Gmail dot com पर। एक बुक का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसको परचेज करके पढ़ सकते हैं। ऑटोमेशन की बुक है जो आपके ऑटोमेशन के स्किल्स डेवलप करेगी।